मित्रों नमस्कार, welcome to my channel Saroj Singh. मित्रों, आज मैं युवा दंपति के लिए बताना चाहता हूँ कि आप कंसीव भी हो जाते हो फिर भी नहीं पता चलता कि हम कंसीव हो गए कि नहीं, लेकिन इसके तीन तरीके हैं। अगर फर्स्ट में आपका एमसी टाइम लेट हो रहा है, दो दिन चार दिन लेट हो रहा हो, मीटिंग आ रही तो भी समझ सकते हैं। दूसरा होता है किट से आप जो है प्रातः की यूरिन दो बूंद डाल दीजिए, अगर उसमें दो आ जा रहे हैं निशान तो समझ लीजिए कि आप क्लियर है। अगर इसमें भी नहीं आ रहा है तो इसकी जांच होती है बीटा एच सी जी। ये मिस एमसी मिस के 10 से 15 दिन बाद होता है। इस तीन साढ़े तीन सौ की जांच होती है, जिसमें ब्लड के ब्लड सीरम के थ्रू इसकी जांच होती है। तो इसमें <clears throat> ब्लड में प्रोजेस्टान का लेवल देखा जाता है, तो उससे पता लगा जाता है कि बीटा एच जी अगर 10 से कम है तो समझ लीजिए कि प्रेगनेंसी नहीं है। अगर 10 से पच्चीस, तीस, दो, पाँच सौ, छः सौ, हज़ार, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार इसके ऊपर है तो समझ लीजिए कि आप कंसीव कर गए हंड्रेड एक सौ एक परसेंट। तो इस तरह से भूल ना करें, क्योंकि उस उसके बाद आपको तुरंत ट्रीटमेंट लेने की आवश्यकता है। नहीं तो पता लगा कि अगर बीटा एच जी का रेंज कम है तो बाद में बच्चा जो है अगर उसका प्रोजेस्टान की सुई अगर समय से ना लगी तो मिसकैरेज भी हो सकता है। तो युवा दंपति के लिए जानना आवश्यक है कि हम हम हमारी वाइफ कंसीव कर गई कि नहीं की, इसी भ्रम में रहते हैं, तब तक मामला खो जाता है। तो आपको जानकारी होना अति आवश्यक है। नमस्कार।